नमस्कार, स्वागत है आपका Munukakitchen में। दोस्तों, इमली का नाम लेते ही मुंह में पानी आने लगता है और इमली की खट्टी मीठी चटनी की बात ही निराली है। ये चटनी सभी को बहुत पसंद आती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इस खट्टी मीठी चटनी को दही बड़ा, समोसा, पकौड़ी और कचौड़ी के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए चटनी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 200 ग्राम ताज़ी इमली ली है। इमली को हम पानी से अच्छी तरह धुल लेंगे। इसे हमने गर्म पानी में एक घंटे तक भिगो कर रखा था। एक घंटे में ये बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है। इसे हम अच्छी तरह से मैश करके छन्नी से छान लेंगे। छान लेने से इसका पल्प अलग हो जाएगा। बचे हुए बीज और रेशे को फेंक देंगे। कढ़ाई फ्लेम पर रखकर उसे गर्म कर लिया है। अब इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे और थोड़ी सी किशमिश डालकर इसे हल्का सा भून लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम हाई पर रखेंगे। इसमें हमने पाँच कटे हुए छुहारे भी डाले हैं। अब हम इसमें इमली के पल्प को डालकर थोड़ी देर उबलने देंगे। थोड़ा उबलने के बाद हम इसमें आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च और आधा चम्मच सोंठ डाल देंगे। अगर आपके पास सोंठ नहीं हो तो आधा इंच अदरक को घिसकर डाल सकते हैं। अब हमें इसे दो मिनट तक चलाते हुए खौलाना है। अब इसमें 200 ग्राम गुड़ और 200 ग्राम चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गुड़ और चीनी के मेल्ट हो जाने तक हम इसे चलाते रहेंगे और इसे दो मिनट तक पकने देंगे। चटनी अब गाढ़ी हो रही है। आपको ध्यान रखना है कि चटनी ठंडी होने पर और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। आप अपने पसंद के अनुसार चटनी को गाढ़ी या पतली रख सकते हैं।
अब हम इसमें लगभग एक चम्मच भुना हुआ पिसा जीरा डालकर इसे अच्छी तरह से मिलाकर गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। अपनी खट्टी मीठी इमली की चटनी बनकर तैयार है। चटनी ठंडी हो चुकी है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। इस तरह से बनी चटनी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आप इसे कभी भी खाइए, आपको यह बहुत ही अच्छी लगेगी। इस चटनी की खासियत ये है कि आप इसे शीशे के जार में एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपको जब भी खाना है शौक से खाइए, इसके स्वाद में बिल्कुल भी अंतर नहीं आता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ।